Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा windows 10 में आप कोई भी दो विंडो को आप side by side कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि एक साथ दो विंडो को आप स्क्रीन पे कैसे फिट करेंगे। तो इस वीडियो में मैं वही बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दो विंडो को एडजस्ट करने के लिए, यानी कि एक ही स्क्रीन पे दो विंडो को side by side हम कैसे रखेंगे, उसके लिए हम पहले तीन विंडो खोल लेते हैं। एक हमारे पास एक ये आ गया, ठीक है। दूसरा हम पावर पॉइंट खोल लेते हैं, पावर पॉइंट भी मैंने खोल लिया। और तीसरा एक मैं खोल लेता हूँ ब्राउज़र, ठीक है। ब्राउज़र आप देख सकते हैं ये फुल स्क्रीन में है, तो इसे आपको मैक्सिमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं तीनों का जो है ना साइज़ ऐसा होना चाहिए, कोई भी आपका मैक्सिमाइज यानी फुल स्क्रीन में दिखना नहीं चाहिए, आपको सबको इस साइज़ में रखना होगा, ठीक है। यानी कि हमारे पास तीन है तो एक साथ आप दो ही रख सकते हैं विंडो को। तो मैं इसमें तीन इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि आप अगर उसे करेंगे, ऑप्शन को चूज़ करेंगे तो उसमें बता देगा कि एक तो ये विंडो रखना है आपको जो सबसे ऊपर रहेगा, और दूसरे विंडो में मतलब दूसरे साइड में कौन सा रखना है, ऊपर वाला रखना है नीचे वाला रखना है, यानी कि जितने भी विंडो खुले होंगे उसमें से आपको एक चूज़ करना है कि इसके साथ कौन सा रखना है। तो, तो ये तीनों मैंने खोल लिया है और तीनों जो है आ, मतलब कि मूवेबल फॉर्म में है, यानी कि ये फुल स्क्रीन में नहीं है, आपको ये रखना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे। अब मैं चाहता हूँ कि पावर पॉइंट और ये ब्राउज़र दोनों जो है एक साथ नज़र आए हमें, तो इस फॉर्म में मैं रखूँगा और विंडोज़ की और राइट एरो बटन हमें दबाना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंने दबा दिया। अब मैं ये छोड़ रहा हूँ, जैसे ही मैंने बटन को छोड़ा अब ये पूछ रहा है कि इस साइड में कौन सा रखना है। आप देख सकते हैं राइट साइड में पावर पॉइंट तो हमारा एडजस्ट हो गया, हाफ में हाफ स्क्रीन में दिख रहा है। अब मैं चाहता हूँ कि इधर ब्राउज़र आ जाए, ठीक है। अगर आप ये रखना चाहते हैं तो नीचे वाले पे क्लिक करना होगा, अगर आपको ब्राउज़र रखना है तो ब्राउज़र पे क्लिक कर दे बस। आप देख सकते हो दोनों side by side बिल्कुल 50% में हमारा ब्राउज़र है। मैं अगर दिखाऊँ आपको, आप देख सकते हैं 50% में हमारा ब्राउज़र है और 50% में हमारा पावर पॉइंट है। तो इस पे हम काम कर सकते हैं। कुछ भी अगर हमें यहाँ पे लिखना हो, सिंपल यहाँ से हम गूगल पे आ गए, यहाँ से हम पावर पॉइंट में भी काम कर सकते हैं, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। तो उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। Good bye.